Hello everyone, welcome to GATE Academy. आज मैं यहाँ पे एक प्रॉब्लम ले रहा हूँ जो STRENGTH OF MATERIAL का Thin Cylinder से है। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम गेट ऑलरेडी गेट में आया हुआ, GATE 2008 में आया हुआ, 4 मार्क्स के लिए आया हुआ है। ये प्रॉब्लम जो थोड़ा सा GATE 2008 में ट्रिकी था, ट्रिकी इन द सेंस बहुत सारे स्टूडेंट इसका गलत आंसर देते हैं। स्टूडेंट की बात, और 2008 में तो बहुत लोग गलत बनाए थे, उसके बाद भी जैसे मान लो मैं क्लासरूम का एक्सपीरियंस बताऊँ, कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट से, बहुत सारे स्टूडेंट लोग से हम लोग मिलते हैं, कई, कई बार कैसे बना रहे हैं करके, तो स्टूडेंट लोग भी क्या करते हैं इसको कई बार डायरेक्ट फॉर्मूले से बनाते हैं और गलत बना देते हैं। और कई बार स्टूडेंट्स के अलावा भी अगर आप देखोगे तो बहुत सारी मार्केट में ऐसी पब्लिकेशन है, बहुत सारे बुक्स ऐसी पब्लिश हुई जहाँ पे इसका आंसर क्या है, जिसका जो वे ऑफ सोल्यूशन है वो भी क्या है वहाँ पे रॉन्ग हो जाता है, गलत हो जाता है। और बच-, बहुत सारे स्टूडेंट्स उन सोल्यूशन को पढ़ते भी हैं जो बुक्स में लिखा हुआ है, तो उनका जो कंसेप्ट है वो, अ, गलत डेवलप हो जाता है, रॉन्ग वे में चला जाता है। मैं क्या करूँगा, आज इस प्रॉब्लम को लूँगा, यहाँ पे सॉल्व करूँगा, देखूँगा क्या सही तरीका होना चाहिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का और क्या सही आंसर होना चाहिए इस वाले प्रॉब्लम का, जो कि GATE 2008 में 4 मार्क्स के लिए आया हुआ है। देखेंगे साफ साफ यहाँ पे बोला, पहले मैं फिगर को देख लूँ। यहाँ पे Thin Cylinder के प्रॉब्लम में बोल रहा है कि ये कंटेनर है, सिलेंड्रिकल कंटेनर, Thin Cylinder का कंटेनर है जिसका थिकनेस बहुत ही कम है as compare to the radius. तो ये Thin Cylinder को सेटिस्फाई करता होगा, T by D ratio less than one by twenty को सेटिस्फाई कर रहा होगा। Thin Cylinder को ऑलरेडी बताया हुआ है कंटेनर है, तो आपको चेक करने की जरूरत नहीं है कि Thin Cylinder का है या फिर थिक सिलेंडर का है, ऑलरेडी उसने बताया हुआ Thin Cylinder बताया हुआ उसने प्रॉब्लम में। तो Thin Cylinder में क्या है, यहाँ पे देखोगे सिलेंडर जो है ना ऊपर की तरफ क्या किया हुआ है, फिक्स किया हुआ है, दैट मीन्स सिलेंड्रिकल सस्पेंडेड है। उस सिलेंडर में वाटर फिल्ड अप है यहाँ पे, और वाटर का जो हाइट है वो 2 मीटर का है, उसका थिकनेस 1 एम एम है और रेडियस इसका 1 मीटर का है। वैसे कंडीशन में यहाँ पे आपको बता रहा है, और सेल्फ वेट ऑफ जो सिलेंडर है उसको आपको क्या करना है, नेग्लेक्ट करना है, because thin wall cylinder material कम है तो सेल्फ वेट उसका कम हो जाएगा। साथ ही साथ बोल रहा था formula of hoop stress in a thin wall cylinder can be used at all the points along the height of the cylinder, आपको यहाँ पे बोला हुआ है। फाइंड आउट क्या करना उसको देखेंगे। उसके पहले, अ, डेंसिटी ऑफ वाटर दिया है 1000 केजी मीटर क्यूब, जी का वैल्यू बोल रहा है 10 यूज करने आपको बोल रहा है। फाइंड आउट करना है, 4 मार्क्स का था, दो पार्ट में प्रॉब्लम है, कॉमन डेटा दो पार्ट का। पहला वाला देखते हैं, यहाँ पे फर्स्ट वाले पार्ट में बोल रहा है the axial and circumferential, circumferential को हुप स्ट्रेस भी बोलते हैं, राइट। यहाँ पे सर्कमफ्रेंशियल इसने बोला है, दो वर्ड इसने अलग अलग यूज किया है। यहाँ पे आप देखोगे तो सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस यहाँ यूज किया है, इस वाले को यहाँ पे हुप स्ट्रेस से भी यहाँ पे इसने यूज किया है, दोनों सेम है। The axial and circumferential stress that is sigma A and sigma C experience by the cylindrical wall at the mid depth are, दोनों का वैल्यू पूछा है, सिग्मा ए और सिग्मा सी, सिग्मा ए और सिग्मा सी, चार ऑप्शन भी दिया है, सिग्मा ए और सिग्मा सी पूछा है in terms of mega pascal, mega pascal terms में पूछा है। At mid depth, at mid depth का मतलब होगा आप यहाँ पे देख पाओगे ये वाला पॉइंट जिसको मैं हाईलाइट किया हूँ, ये एट मिड डेप्थ, इस वाले पॉइंट पे what is the value of sigma A and sigma C in terms of mega pascal पूछा है। दूसरे वाले पॉइंट में देखोगे, सेकंड वाला जो पॉइंट है क्या बोल रहा है, if Young's modulus of material and Poisson ratio दिया हुआ है, ई का वैल्यू दिया 100 गीगा पास्कल और साथ ही साथ म्यू का वैल्यू दिया हुआ है, पॉइजन रेशियो म्यू का वैल्यू आपको दिया हुआ 0.3 दिया हुआ है। और पूछ रहा है यहाँ पे द एक्सियल स्ट्रेन, यहाँ पे पूछ रहा है आपको एक्सियल स्ट्रेन के बारे में पूछ रहा है cylinder at the mid depth, और ये भी आपको मिड डेप्थ पूछ रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे स्ट्रेन पूछ रहा है एक्सियल स्ट्रेन के बारे में आपसे पूछ रहा है what is the value of axial strain. तो सेकंड वाले पार्ट में सिर्फ एक्सियल स्ट्रेन पूछ रहा है और फर्स्ट वाले पार्ट में पूछ रहा था एक्सियल स्ट्रेस और सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस यहाँ पे पूछ रहा है। प्रॉब्लम बहुत ही सिंपल है। तो जनरली देखो, जनरली जब स्टूडेंट इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो तो कैसे सॉल्व करते हैं, देखते हैं हम लोग यहाँ पे सोल्यूशन। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, राइट, सिग्मा थीटा का फॉर्मूला या सिग्मा सी सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस का फॉर्मूला लगा लेते हैं, P R divided by T लगा लेते हैं यहाँ पे, और साथ ही साथ सिग्मा एक्सियल, एक्सियल का लगा लेते हैं P R divided by two T formula लगाते हैं। तो बेसिकली जब Thin Cylinder स्टूडेंट बुक से अगर पढ़ता है या कहीं किसी भी सोर्स से अगर पढ़ता है, वैसे कंडीशन में क्या होता है, ये दोनों ही फॉर्मूला पढ़ के रखते हैं पहले से स्टूडेंट लोग कि GATE एग्जाम में इसको अप्लाई करना है फॉर्मूले को। बट यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे, अगर आपका ये वाला देखोगे, यानी ये वाला फॉर्मूला जिसको बोल रहा हूँ हुप स्ट्रेस का फॉर्मूला या सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस का फॉर्मूला, यहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ भी है, आप यहाँ पे पढ़ोगे इस लाइन को, प्रॉब्लम में दिया है the formula of hoop stress in a thin wall cylinder can be used at all the points along the height of the cylinder. इस वाली लाइन को आप पढ़ते हो तो साफ साफ लिखा हुआ कि सिग्मा थीटा का जो फॉर्मूला है आपके पास उसको आप यूज कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम, तो आप उसको यूज कर पाओगे। और आपको मिड डेप्थ पे निकालना है तो आप पी जो यहाँ पे प्रेशर है, आर रेडियस है, टी थिकनेस है, तो अगर पी, अगर मैं प्रेशर की बात करूँ तो प्रेशर आपको हो जाएगा रो जी एच हो जाएगा यहाँ पे। देखते हैं मिड डेप्थ पे क्या आएगा, रो जी एच का वैल्यू क्या आएगा। आप यहाँ पे देखो, आप इस सिलेंडर में देखोगे तो ये फ्री सरफेस पे, फ्री सरफेस पे आपका जो प्रेशर होता है यहाँ पे प्रेशर हो जाता है जीरो गेज के टर्म्स में, और इसके ऊपर इस वाले पॉइंट के ऊपर देखोगे, इस वाले लेवल पे, इस वाले पॉइंट पे देखोगे तो ये ऊपर से भी कितना हो जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा वन मीटर का हो जाएगा। सो what is H, तो आपके लिए एच हो जाएगा यहाँ पे one metre, rho G H. Rho का वैल्यू दिया हुआ है वाटर का, जी का वैल्यू दिया हुआ है थाउजेंड और टेन, और एच का वैल्यू यहाँ पे आ गया वन मीटर, तो प्रेशर आप वहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ से प्रेशर का वैल्यू लिखूँ यहाँ पे, राइट, प्रेशर जो लिखूंगा रो जी एच, तो रो का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय जी का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय एच, तो प्रेशर आपको मिल जाएगा यहाँ पे टेन थाउजेंड प्रेशर मिल गया in terms of newton per metre square. ये आपको प्रेशर का वैल्यू मिल गया। तो प्रेशर आपके पास आ गया in terms of newton metre square, rho G H आ गया। यहाँ पे पुट करता हूँ तो सिग्मा सी का जो वैल्यू आएगा आपके पास, that is circumferential stress का जो वैल्यू आएगा आपके पास, वो आ जाएगा आपके पास P R by that is pressure. तो यहाँ पे लिख रहा हूँ ten thousand multiplied by R, R का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है और वन दिया हुआ है यहाँ पे, divided by T, T one M M, that is one into ten raise to minus three. Solve कर लेंगे तो सिग्मा सी का वैल्यू जो आ जाएगा वो आ जाएगा ten into ten raise to six, that is ten mega pascal. Ten mega pascal जो है ये आ गया, यहाँ पे वैल्यू आ गया। This is the value of circumferential stress जो कि सही है यहाँ पे। अब बात करेंगे दूसरा, यहाँ पे देखो पी आर बाई टी जो है वो आपका आ रहा है टेन मेगा पास्कल। तो यहाँ पे कैसे दिख रहा है बताना आपको, P R by two T. तो ये पी आर बाई टी देखो, इतने को देखो खाली पी आर बाई टी जो है इसका वैल्यू अभी भी निकाले हैं और वो कितना आ रहा है, टेन आ रहा है यहाँ पे। तो वैसे कंडीशन में टेन बाई टू कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर वैसे लिख सकते हो सिग्मा एक्सएल लिख सकते हो आप, टेन बाई टू लिख सकते हो आप यहाँ पे। दैट इज आपके पास जो सिग्मा एक्सएल आ जाएगा टेन बाई टू फाइव आ जाएगा यहाँ पे। तो सिग्मा एक्सएल जो आ जाएगा वो आ जाएगा फाइव मेगा पास्कल आ जाएगा। तो ये फाइव मेगा पास्कल है। आप देखोगे ऑप्शन अगर आप देखें तो सिग्मा ए सिग्मा सी, तो आप देखोगे ऑप्शन बी जो है आपके पास वो 5 और 10 मेगापास्कल दिया हुआ है, 5 और 10 मेगापास्कल, जहां पहला वाला सिग्मा ए को रिप्रेजेंट कर रहा है और दूसरा वाला सिग्मा सी को रिप्रेजेंट कर रहा है। आप देखोगे सिग्मा सी और सिग्मा ए, कुछ लोग ऐसा सॉल्व करते हैं, बट अगर यहाँ तक आप सॉल्व कर रहे हो देन इट्स ओके, ये सही है यहाँ पे। लेकिन अगर कोई ऐसा सॉल्व कर रहा है तो ये यहाँ पे ऐसा क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ऐसा आपको सॉल्व नहीं करना चाहिए और बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट नहीं आएगा। Why why this is wrong, क्यों रॉन्ग है, क्यों यहाँ पे फॉर्मूला, मैं हुप स्ट्रेस का फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ बट मैं एक्सियल स्ट्रेस का फॉर्मूला यूज करूंगा तो गलत हो जाएगा, बिकॉज ये वाला जो फॉर्मूला होता है एक्सियल स्ट्रेस का फॉर्मूला जब आप डिराइव करते हो वैसे कंडीशन में आपने एजम्पशन लिया हुआ है, सर्टेन एजम्पशन होता है कि जो अंदर जो लिक्विड या अंदर जो फ्लूइड फील्ड है उस Thin Cylinder के अंदर उसका जो प्रेशर होगा वो सभी पॉइंट पे ऑलमोस्ट कैसा होगा, सेम होगा। आप ऐसे एज्यूम करते हो, उसके बाद इसको क्या करते हो, आप डिराइव करते हो। बट यहाँ पे आप देखो प्रेशर जो है धीरे धीरे जैसे जैसे आप नीचे आते हो, प्रेशर जो है जीरो है यहाँ पे, गेज प्रेशर जीरो है फ्री सरफेस के ऊपर लिक्विड के। जैसे जैसे आप नीचे आते जाओगे जो गेज प्रेशर है वो क्या होते जाएगा बताना, इंक्रीज होते जाएगा और बॉटम पे आके गेज प्रेशर कैसा हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा यहाँ पे। तो प्रेशर अलग अलग है, चेंज हो रहा है, तो वैसे कंडीशन में एक्सियल स्ट्रेस का वो फॉर्मूला नहीं लगा सकते। तो बेसिक कंसेप्ट यूज करते हैं, बेसिक कंसेप्ट एक्सियल स्ट्रेस का ऐसा यूज कर सकते हैं। ध्यान देना यहाँ पे, अगर मैं किसी भी किसी भी सेक्शन पे अगर मान लो कट करता हूँ, किसी भी सेक्शन पे, कोई जरूरी नहीं कि मिड डेप्थ पे, कोई जरूरी नहीं कि मिड डेप्थ पे, क्वेश्चन कहीं और पूछा होता है, यहाँ पे पूछा होता है, यहाँ पे पूछा होता है, कहीं पे भी पूछा होता है किसी भी सेक्शन पे, वैसे कंडीशन में तो कोई जरूरी नहीं कि मिड डेप्थ की बात करें, एक्सियल स्ट्रेस ना सभी ले, लेवल पे सेम होगा। जैसे अगर मान लो मेरे से कोई पूछता इस वाले लेवल पे कैसा होगा axial stress, just just look at here, अगर मेरे से कोई पूछता इस वाले लेवल पे कितना होगा, इस वाले लेवल पे या इस वाले लेवल पे या इस वाले लेवल पे, किसी भी लेवल की बात करें, यानी यहाँ पे एक्सियल स्ट्रेस का वैल्यू, यहाँ पे एक्सियल स्ट्रेस का वैल्यू, यहाँ पे एक्सियल स्ट्रेस और यहाँ पे एक्सियल स्ट्रेस, सभी सभी सेक्शन पे एक्सियल स्ट्रेस का वैल्यू कैसा आएगा बताना, सेम आ जाएगा यहाँ पे। जस्ट लाइक दिस प्रॉब्लम, मान लो जैसे आप पढ़ते हो सिंपल स्ट्रेस स्ट्रेन में आप पढ़ते हो इस टाइप का कि यहाँ पे अगर मान लो लोड लगा हुआ है, पी लोड लगा हुआ है, if load is P, load अगर पी लगा हुआ है, इसका क्रॉस सेक्शन एरिया अगर ए है, तो आप किसी भी सेक्शन पे निकालो, किसी भी section, at any section, at section 1 2 3, किसी भी सेक्शन में निकालो, आपको जो स्ट्रेस का वैल्यू मिलेगा सेम मिलेगा, that is load upon area, ये आपको सेम मिलेगा मैथमेटिक्स स्ट्रेस का वैल्यू। जस्ट लाइक सेम इसी टाइप का है यहाँ पे, आप जस्ट लाइक वैसा ही है कि एक फोर्स लग रहा है यहाँ पे सस्पेंडेड है, इसका मतलब क्या है, ये जो लिक्विड है इसके अंदर जो वाटर है उसका वेट इसके बॉटम पे आके लग रहा है और उस वेट के कारण क्या कर रहा है, इलोंगेट हो रहा है यहाँ पे। तो वैसे ही है, किसी भी सेक्शन पे निकालोगे तो सेम आने वाला है। तो कोई जरूरी नहीं कि मिड डेप्थ पे आप निकाल रहे हो या फिर उसके ऊपर या फिर उसके नीचे, कहीं भी निकालो एट एनी पॉइंट। तो मुझे मिड डेप्थ पे निकालना है, तो मैं इस टाइप से सोचूंगा कि मान लो आपका ये जो सिलेंडर है उसको अगर मान लो मैं कहीं से अगर कट कर लेता हूँ इस टाइप का एट एनी सेक्शन, कोई जरूरी नहीं कि मैं मिड डेप्थ से कट करूँ, आप अगर ऐसा कट कर लोगे तो वाटर का ना वेट यहाँ पे एक्ट कर रहा होगा, weight of water on the bottom of cylinder वहाँ पे वाटर का वेट एक्ट कर रहा होगा और उसको रेजिस्ट कर रहा होगा। उसको रेजिस्ट कौन करेगा बताना, उसको रेजिस्ट करेगा यहाँ पे मटेरियल, यहाँ पे रेजिस्ट करेगा। तो मटेरियल रेजिस्ट करेगा तो वहाँ पे रेजिस्टेंस आ जाएगा, सिग्मा आर आ जाएगा, रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो वो रेजिस्टेंस कैसे होगा बताना, या उसको जो रेजिस्ट करेगा वो फोर्स के टर्म से लिख लेता हूँ, मान लो राइट, एफ लिख लेता हूँ। वहाँ पे रेजिस्टेंस फोर्स जो होगा वो कितना आ जाएगा, सपोज को रेजिस्टेंस फोर्स आ रहा है एफ, जो कि दोनों कैसा हो जाएगा, सेम हो जाएगा। अब यहाँ पे भी देखो निकालना है आपको सिग्मा ए निकालना है। एक्सियल डायरेक्शन में अगर आपको स्ट्रेस निकालना है कि एक्सियल डायरेक्शन में कितना स्ट्रेस आ रहा है, वैसे कंडीशन में सीधी सी बात है एक्सियल डायरेक्शन में कितना लोड आ रहा है, that is weight divided by area of cross section of metal. Metal का सिर्फ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन लेना है। टॉप व्यू अगर इस मेटल का देखूं, Thin Cylinder का टॉप व्यू अगर देखूंगा तो Thin Cylinder का टॉप व्यू कुछ इस टाइप का दिखेगा, ध्यान देना है। Thin Cylinder का टॉप व्यू कुछ इस टाइप से आपको दिखेगा, ये ऐसा आपको Thin Cylinder यहाँ पे ऐसा दिख जाएगा, जहाँ पे ये जो है मेटल वाला पोर्शन हो जाएगा, ये आपका मेटल वाला पोर्शन हो जाएगा, और इन बिटवीन बीच में आपके पास मेटल नहीं है, वहाँ पे आपके पास वाटर है। तो वाटर को तो आपको इंक्लूड नहीं करना है, आपको सिर्फ मेटल को इंक्लूड करना है। तो उसका एरिया निकाला जा सकता है। अगर मैं एरिया निकालता हूँ उस वाले का, so what should the value of this area, तो इसका जो एरिया का वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास two pi r multiplied by T, two pi r multiplied by T. Suppose इसको बीच से अगर कट कर लेता हूँ और एज ए स्ट्रेट लाइन बना देता हूँ इसे, तो कैसे बन जाएगा, वहाँ पे लेंथ कितना हो जाएगा, टू पाई आर इसका लेंथ हो गया और थिकनेस कितना हो गया, टी हो गया। तो रेक्टेंगल का जैसे एरिया निकालते हैं लेंथ इंटू विड्थ, वैसे ही इसका लेंथ जो है टू पाई आर हो गया और साथ में इसका थिकनेस कितना हो गया, टी हो गया। तो two pi r into T ये यहाँ पे आ गया, एरिया का वैल्यू यहाँ पे आ गया। और वेट की अगर मैं बात करूँ, what is the value of weight, तो वेट यहाँ पे है। अब मिड डेप्थ पूछा है तो कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट, मिड डेप्थ पूछा है ना तो आधे का ही वेट लेते हैं, बट ऐसा नहीं करना है। सीधी सी बात है, मैं पूछ रहा हूँ हर, हर सेक्शन पे सेम आएगा, सभी सेक्शन पे कैसा आने वाला है, सेम आने वाला है। मिड डेप्थ पे आके, मिड डेप्थ पे आए या कहीं पे भी आए, सेम आने वाला है। इस कंटेनर में जितना भी वाटर रखा हुआ है उन सभी वाटर का, यानी उस पूरे वाटर का वेट आके बॉटम पे लगेगा और उसके कारण सिलेंडर क्या होने वाला है, इलोंगेट आना है, उसी के कारण एक्सेल स्ट्रेस आने वाला है। तो मिड डेप्थ पे पूछे या कहीं पे पूछे, आपको जो वेट लेना है वो टोटल लिक्विड का वेट लेना है, वेट लेने के टाइम पे जो आके बॉटम पे लगेगा, तो टोटल लिक्विड का वेट आ जाएगा gamma, that is rho into g multiplied by volume, multiplied by volume of water inside, volume जितना होगा उसको यहाँ पे ले लेंगे, तो वेट एरिया, तो यहाँ से एक्सेल स्ट्रेस आ जाएगा। तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करूंगा, so what is the value of axial stress, तो आपके पास जो एक्सेल स्ट्रेस का वैल्यू जो आ जाएगा, वेट आ जाएगा rho into g multiplied by volume, volume आप देखोगे pi r square, pi r square multiplied by pi r square multiplied by h, जहाँ पे उसको टू मीटर आप ले लोगे वहाँ पे एच को, divided by two pi r T, divided by two pi r T. देखो आपके पास रो का वैल्यू है, जी का वैल्यू है, आर का वैल्यू है, आपके पास आर का वैल्यू, टी का वैल्यू, सभी वैल्यू को स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर आप रखोगे तो यहाँ से आपके पास जो सॉल्व होके आएगा sigma A, that will be also ten into ten raise to six, that is ten mega pascal आ जाएगा आपके पास। सभी को स्टैंडर्ड फॉर्म रखना, जैसे ये टी जो है एम एम में है उसको मीटर में रख लेना है यहाँ पे, और ये भी मीटर में, ये भी मीटर में, सभी को स्टैंडर्ड फॉर्म में रख लोगे तो आप टेन मेगा पास्कल आ गया। तो सिग्मा ए का वैल्यू भी आएगा टेन मेगा पास्कल, सिग्मा सी का वैल्यू भी आएगा टेन मेगा पास्कल। तो आप देख पाओगे ऑप्शन ए यहाँ पे जो होगा ये सही हो जाएगा यहाँ पे सिग्मा ए टेन मेगा पास्कल और सिग्मा सी भी कितना आएगा आपका टेन मेगा पास्कल आएगा। तो ये इसका most most of the students या बहुत सारे बुक्स में ऐसा होता है कि इसका ना बी वाला ऑप्शन शो करता है सही है, बट बी वाला ऑप्शन सही नहीं, बी वाला ऑप्शन कैसा होगा इसका गलत हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन इसका सही आएगा। अब देखेंगे सेकंड पार्ट में क्या पूछा था। सेकंड वाले पार्ट में देखेंगे, सेकंड वाले पार्ट में ऐसा पूछा है यंग्स मॉडुलस यानी ई का वैल्यू आपको दिया हुआ है, यंग्स मॉडुलस यानी ई का वैल्यू आपको दिया हुआ है, पॉइजन्स रेशियो म्यू का वैल्यू दिया हुआ है उस मटेरियल के लिए, कंटेनर के मटेरियल के दिया हुआ है। साथ में पूछ रहा है एक्सेल स्ट्रेन पूछ रहा है, तो एक्सेल स्ट्रेन का फॉर्मूला लगा लेंगे simple, since I know, second वाले पार्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, सेकंड वाले पार्ट में since I know what is strain in x direction, normal strain in x direction, that is sigma x by E minus of mu times of sigma y plus sigma z divided by E यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे देखोगे एक्स वाई जेड मैंने तीन डायरेक्शन में यहाँ पे यूज़ किया है, एक्स वाई और जेड। यहाँ पे भी Thin Cylinder की अगर मैं बात करूँ तो Thin Cylinder में बेसिकली तीन टाइप का स्ट्रेस आता है Thin Cylinder में। एक होता है आपका Thin Cylinder में एक स्ट्रेस जो होता है वो होता है रेडियल, एक होता है एक्सियल और एक होता है आपके पास टेंजेंशियल होता है। तो इसको मान लो मैं बोलता हूँ सिग्मा आर रेडियल, इसको बोल रहा हूँ सिग्मा ए एक्सियल और इसको बोल रहा हूँ सिग्मा सी सरकमफ्रेंशियल। तीनों डायरेक्शन में, विचुअल डायरेक्शन एक्स वाई और जेड डायरेक्शन के हिसाब से अगर मैं बोलूँ इस टाइप से, तो वैसे कंडीशन में जनरली हम लोग जो रेडियल स्ट्रेस है उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, ऑलमोस्ट जीरो कर देते हैं, उसका वैल्यू बहुत ही स्मॉल होता है तो वो नेग्लेक्टेड हो जाता है। तो ये जो थ्री डी स्ट्रेस सिस्टम है वो मेरे लिए टू डी में कन्वर्ट हो जाता है, सिर्फ सिग्मा ए बचता है और कितना बचता है सिग्मा सी बचता है मेरे पास। सिग्मा आर जो है रेडियल स्ट्रेस जो Thin Cylinder में वो ऑलमोस्ट जीरो हो जाता है, सिर्फ सिग्मा ए और सिग्मा सी आपके पास यहाँ पे बचा हुआ है। वैसे कंडीशन में आप क्या करोगे, अगर आपको निकालना है strain, strain along axial direction निकालना है तो आप कितना लगाओगे sigma A divided by E minus of mu times of, देखो sigma Y plus sigma Z है तो ए को छोड़ के बाकी का आर और सी, तो आर तो जीरो हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा सिर्फ sigma C divided by E हो जाएगा यहाँ पे। अब देखो आपके पास सिग्मा ए का वैल्यू भी है, सिग्मा सी का वैल्यू भी है, ई का वैल्यू भी आपको दिया हुआ है और म्यू का वैल्यू भी आपको दिया हुआ है। Just put all the values here, सभी वैल्यूज को आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर लो तो स्ट्रेन इन एक्सियल डायरेक्शन जो आपके पास आ जाएगा seven into ten raise to minus five आ जाएगा। तो इस टाइप से ये प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो गया, आप निकाल लिए। ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, ऑप्शन सी यहाँ पे आ जाएगा correct, seven into ten raise to minus five. आप देखोगे GATE 2008 में क्या है ना, फोर मार्क्स का प्रॉब्लम दिया था most of the student. Second वाला पार्ट तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन कॉमन डेटा होने के कारण फोर मार्क्स था। पहले वाले के आंसर पे, पहले वाले के आंसर पे दूसरे वाले का आंसर डिपेंड कर रहा था। अगर कोई सिग्मा ए और सिग्मा सी को अगर गलत ले लेता तो वैसे कंडीशन में सेकंड वाला प्रॉब्लम भी उसका गलत हो जाता, बिकॉज सेकंड वाले में देखो सिग्मा ए और सिग्मा सी दोनों का यूज आ रहा है और आपने पहला वाला ही पार्ट गलत सॉल्व कर दिया है तो सिग्मा ए और सिग्मा सी का वैल्यू आपका रॉन्ग आ गया है। वैसे कंडीशन में सेकंड वाला पार्ट भी रॉन्ग हो जाता, तो आपका मार्क्स दोनों क्वेश्चन में आपका मार्क्स नहीं मिलता और दोनों में आपका निगेटिव मार्किंग वहाँ पे हो जाता। 2008 की बात करूँ तो। तो वैसे कंडीशन में पहले वाले का सही सॉल्व करना जरूरी था ताकि आपको जो दूसरा वाला प्रॉब्लम है वो भी सही सॉल्व हो सके।
तो इस तरीके से आप दोनों ही प्रॉब्लम को सही बना सकते हो अगर आपके पास जो बेसिक कंसेप्ट है वो बेस्ट वे में है। इसलिए कई बार क्या होता है, अगर बात करेंगे हम लोग सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए तो पढ़ना आपको ऐसा चाहिए कि आपका जो डेरिवेशन वाला पार्ट है, जैसे आप Thin Cylinder को पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा एक ओवरव्यू होना चाहिए। आप भले डेरिवेशन को याद मत रखो गेट एग्जाम के लिए, कम से कम ओवरव्यू होना चाहिए कि आपने डिराइव कैसे किया था। तो उस टाइप का कोई प्रॉब्लम आएगा तो आपके ब्रेन पे वहाँ पर रहेगा कि ठीक है इसको ऐसे डिराइव किया था तो ये वाला फॉर्मूला कम से कम नहीं लगा सकते हैं, ये आपको कम से कम समझ आ जाएगा। तो इसका ये वाला जो है आंसर सही होगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन, तो उसके कारण दूसरा ऑप्शन भी सही होगा। और देखो आईआईटी के प्रोफेसर ने ऐसा जानबूझ के ऑप्शन क्रिएट किया जो दोनों ही ऑप्शन आपका गलत आएगा। जैसे एग्जांपल के लिए बी वाला ऑप्शन जान बहुत सारे लोग उसको सही सोचते हैं बट ये गलत है। अगर आप सिग्मा ए और सिग्मा सी का वैल्यू अगर इस वाले फॉर्मूले में रखोगे, सेकंड वाले पार्ट को सॉल्व करते टाइम पे यहाँ पे सिग्मा ए और सिग्मा सी के गलत वैल्यू को रखोगे, फाइव और टेन को रखोगे तो ऑप्शन मैच भी करेगा और फर्स्ट वाला ऑप्शन मैच कर जाएगा। यहाँ पे आप रख के देखोगे तो, जो कि गलत है, यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। तो आपको जो बनाना होगा प्रॉब्लम को वो इस वे में बनाना होगा जहाँ पे आपका दोनों ऑप्शन क्या आ पाएगा, सही आ पाएगा। तो प्रॉब्लम थोड़ा सा ट्रिकी था यहाँ पे, डायरेक्टली उसने, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट क्या करेंगे, सीधा सीधा फॉर्मूला याद है, बिकॉज एक्सियल, एक्सियल स्ट्रेस और हुप स्ट्रेस दोनों का फॉर्मूला स्टूडेंट लोगों को याद रहता है। ऑलमोस्ट फॉर्मूला आपके पास था, यहाँ पे सीधा फॉर्मूला लगा लेते हैं पी आर बाई टी और P R by two T, सीधा डायरेक्ट आंसर आ जाता है सिग्मा ए और सिग्मा सी का, जो कि वहाँ पे गलत ऐसा नहीं लगाना चाहिए था। तो आप देखोगे इस टाइप का ट्रिकी क्वेश्चन भी कई बार आता है गेट एग्जामिनेशन में। तो अगर गेट एग्जाम में कोई ऐसा अगर टाइप का प्रॉब्लम आता है जहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला आप लगा रहे हो और आपको नहीं लगाना है, तो आपको समझना पड़ेगा वहाँ पे कि कहाँ पे आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लगाना चाहिए या फिर कहाँ पे आपको डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगाना चाहिए, दोनों ही। और ये तभी बिल्डअप हो पाएगा जब आप किसी सब्जेक्ट को एकदम बेस्ट वे में प्रिपेयर कर रहे हो, यानी आप जब सब्जेक्ट को पढ़ रहे हो तो उसका जो डिस्कशन हो रहा है एकदम डिटेल वे में हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको क्या है एक अंदाजा हो जाता है कि ठीक है इस वाले को ऐसे किया था फैकल्टी जब पढ़ा रहा आपको, तो इस वाले को ऐसे फैकल्टी ने ऐसे पढ़ाया था, तो आपके ब्रेन पे कहीं ना कहीं रहता है। तो या फिर आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको डिटेल वे में पढ़ना चाहिए, सो दैट आपके ब्रेन पे वो रहेगा कि इस वाले प्रॉब्लम को ऐसे नहीं ऐसे बनाना चाहिए करके। तो इस टाइप का प्रॉब्लम था, सिंपल था, देखने में वो सिंपल था, कई बार आंसर सिंपल वे में ऐसा आ भी जाता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं, इसका राइट आंसर देख लिए। तो इस तरीके से वाले इस वाले प्रॉब्लम का सही सोल्यूशन देख लिए, क्या आना चाहिए राइट आंसर। और अगली बार से अगर इस टाइप का प्रॉब्लम आता है तो आप इस वे में इसको ईजी वे में सॉल्व कर पाएंगे। Okay, thank you.